अनंत बाबू को जेल भिजवाने का काम किया था। तो उस समय क्या कर रहे थे? चूसनी से दूध पी रहे थे। अरे अनंत सिंह तो मर्द बेटा, अनंत सिंह तो जो बोलता है खुल्लम खुल्ला बोलता है।
एक बार फिर उन यही सुन लीजिए।
एमपी जो ललन बाबू है ना, राजनीति के गुरु है अनंत सिंह का।
हाँ।
ये बात अनंत बाबू भी स्वीकार करते हैं।
अच्छा गुरु।
पटना वाला महावीर मंदिर जो है उसके पुजारी ललने बाबू हैं, मोकामा वाले ललन बाबू वहाँ के पुजारी हैं, आकि अयोध्या वाले राम जी के पुजारी हैं।
हाँ।
कहाँ?
मोकामा का दंगल लगातार रोमांचक मुकाबला होते जा रहा है और अनंत सिंह और ललन सिंह आमने सामने हैं। जहां बात कर ली जाए ललन सिंह की तो 17 सालों से मोकामा विधानसभा में जो चुनाव होता है, अनंत सिंह लगातार परचम कहीं ना कहीं लहरा रहे हैं और सीधे तौर पे अनंत सिंह के समर्थकों का कहना है कि ये जीत का काफिला जो है वो बदस्तूर जारी रहेगा। हम मोकामा पहुंच चुके हैं और कुछ युवा लोग हैं, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि जिस प्रकार से ललन सिंह और अनंत सिंह के जो समर्थक हैं वो लगातार एक दूसरे को परास्त करने के लिए, फतह करने की बात कह रहे हैं, लेकिन कौन किस पे भारी पड़ेगा ये तो 6 नवंबर को पता चलेगा। कुछ यूथ लोग हैं जो मोकामा से निवास करते हैं, मोकामा के रहने वाले, इनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि मोकामा में वाकई में अनंत सिंह काम किए हैं कि इस बार उनका सुपड़ा साफ ललन सिंह कर देंगे। हमारे साथ हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा अभिषेक कुमार नाम है।
क्या अभिषेक जी, किधर का हवा चल रहा है? ललन सिंह जीत रहे हैं कि
एकदम अनंत, कोई ललन सिंह का नाम ही नहीं है यहाँ, सिर्फ अनंत सिंह का नाम है।
नहीं? आपके कहने से थोड़ी ना हो जाएगा,
तो ये आप घूम घूम के सर्वे कर लीजिए पंडारख में, तो आप सर्वे कर लीजिए।
तो हम तो सर्वे ही ना करने आए हैं। तो
और बात रही विकास की, देखिए दस लाख की लागत से निर्मित यह है, जिसमें गरीब गुरबा के बेटी का शादी होता है। हम लोग का इस समाज जो है यहाँ फायदा उठाते हैं, ये अनंत बाबू का दिया हुआ फंड है। आ एकागो बीजेपी का कोई नेता का अपना वोट दिखा दे
तो ललन ललन सिंह अब बीजेपी वाले तो बोल रहे हैं कि अपराधी है अनंत सिंह, अनंत सिंह अपराधी है, वैसे तो ए के फोर्टी सेवन मामले में जेल में बंद है।
तो ललन बाबू तो ललन तो तो पटना सर सर सुनिए ना, पटना वाला महावीर मंदिर जो है उसके पुजारी ललने बाबू हैं, मोकामा वाले ललन बाबू वहाँ के पुजारी हैं, आकि अयोध्या वाले राम जी के पुजारी हैं?
ये बात मेरा नहीं कहना है। हाँ बोलिए। हाँ
कहाँ के वो पुजारी हैं? वो क्या है, उनका इतिहास किसी से छुपा हुआ नहीं है। हम व्यक्ति विशेष पर ज़्यादा नहीं बोलेंगे। और उनका क्या इतिहास है मोकामा के लोग से जाकर पूछिए।
नहीं आपको तो नहीं, नहीं आपके बारे में, आपके आपके नेता के बारे में बोल रहे तो आप बोलिएगा ना आपके।
अरे भाई जी, हम क्यों बोलेंगे, हम क्यों बोलेंगे? हम अपना विकास दिखा रहे हैं। दस लाख रुपए की लागत से बना यह सामुदायिक भवन जो कि अनंत बाबू का then है, और इससे हमारा समाज का कल्याण होता है। यहाँ हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, शादी विवाह मरनी हरनी सब चीज में।
तो एक
एकागो बोर्ड दिखा दीजिए बीजेपी का, साढ़े सत्रह साल से सत्ता में था।
तो एक एक आरोप है उनका, एक आरोप है कि जब अनंत सिंह ए के फोर्टी सेवन मामले में जेल में बंद है, कोई दूध के धुले हुए नहीं है, इसी कारण कोई क्रांति का लड़ाई नहीं लड़ा, आजादी का लड़ाई नहीं लड़ा, ये आरोप है बीजेपी का।
देखिए देखिए, ठीक ठीक, अच्छा ठीक है, बीजेपी का तो बीजेपी के लोग उस समय उसी सत्ता में थे जिस सत्ता में, जिस सत्ता ने अनंत बाबू को जेल भिजवाने का काम किया था। तो उस समय क्या कर रहे थे? चूसनी से दूध पी रहे थे, बीजेपी वाले चूसनी से दूध पी रहे थे, क्या कर रहे थे? क्यों नहीं आवाज उठाया कि अनंत सिंह के खिलाफ गलत होता है?
अनंत सिंह को जेल किसने भेजवाया ए के फोर्टी सेवन मामले में?
अनंत सिंह को, अनंत सिंह, अनंत सिंह को जेल किसने भिजवाया?
आप पहले बताइए ना कि कौन,
और यह जग जाहिर है, छुपा हुआ नहीं।
तो कौन नहीं तो बता दीजिए, आप उनके बारे में बोल रहे हैं, आपके नेता भी तो उन्हीं के साथ चले गए, यही नीतीश कुमार है ना।
सुनिए ना, पहले सुनिए ना। तो
आप लोग जब ए के फोर्टी सेवन मामले नहीं सुन लीजिए, पहले आप सवाल सुन लीजिए, जवाब दीजिएगा।
क्रिकेट सुनिए, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
ए के फोर्टी सेवन मामले में जब अनंत सिंह के घर पे लिपि सिंह रेड की ए के फोर्टी सेवन बरामद हुआ, केस चला, जेल में है तीन सालों से, विधायकी उनकी चली गई, फिर उपचुनाव है, तो आप ही लोग ना चीख चीख के बोलते थे कि नीतीश कुमार और ललन सिंह जेल भेजवाए, फिर उन्हीं के गोद में अनंत सिंह चले गए।
एक बात, क्रिकेट और राजनीति ये दोनों संभावनाओं का खेल है। कब कौन बाहर जाएगा, कब कौन अंदर आएगा, ये राजनीति का एक पहलू है। और ये
पहली बुझाने लगे आप भी हमको, नहीं नहीं पहले ना बुझा रहे हैं।
आने जान क्यों पहली हम बुझाएंगे, क्या पहली है?
अनंत सिंह जाने जाते हैं ईमान और स्वाभिमान और जो भी बोलते हैं अडिग बोलते हैं, लेकिन अनंत सिंह एक बार फिर उन
हम्म। अरे अनंत सिंह तो मर्द बेटा, अनंत सिंह तो जो बोलता है खुल्लम खुल्ला बोलता है, किसकी सरकार है वो भी बोल दिया, सब कुछ बोल दिया।
लोग तो लेकिन लेकिन अपने अपने बयानों के लिए अपने अडिग अडिग सुनिए, नहीं सुनिए पहले अडिग फैसलों के लिए नहीं, अडिग आपके कहने से थोड़ी ना हो जाएगा।
अनंत देखिए, कोई पार्टी कोई पॉलिटिक्स नहीं। अनंत सिंह, अनंत सिंह का इतना जो यहाँ का जो चेहरा है ना ऊपर का, अनंत सिंह का इस चेहरा पे वोट मिलता है।
हाँ हाँ
आज उसके दरवाजे पर चले जाए, अभी आप, अभी आप उसके दरवाजे पर चले जाइए, अभी
तभी ना सत्रह साल से जीत रहे थे। आपका बात सही है, नहीं आपका बात सही है, तब ना जीतते थे, तो काहे के लिए चले गए ललन सिंह के पास? यही ललन सिंह उनको जेल भेजवाए, आप ही लोग बोलते थे।
फिर वही, फिर वही, फिर वही बात,
नहीं तो आपका जब चेहरा उजागर किया जा रहा है तो अब आप जवाब नहीं दे रहे हैं।
फिर वही बात। ललन बाबू एक, एक बात हम बोलते हैं, ये एमपी जो ललन बाबू है ना, राजनीति के गुरु हैं अनंत सिंह का, ये बात अनंत बाबू भी स्वीकार करते हैं।
यही सुन लीजिए। हाँ अच्छा अच्छा गुरु
लेकिन बीच में दोनों में परिवार में कुछ उठा पटक, बर्तन जहां रहता है वहां टनमुन होते रहता है।
कौन गुरु? अब नहीं ना बिगड़ेगा कुछ।
अब लल, कुछ नहीं बिगड़ेगा। कल देखे ना जी, नीलम देवी को अपनी गाड़ी में बैठा कर ललन बाबू ले गए, पूरा प्रचार जोर शोर से ना किए। नीलम देवी के लिए वोट किए, वोट मांग रहे हैं कि नहीं क्षेत्र में आके जाके पता कीजिए। और वो आज भी टाल, टाल एरिया में आज भी वोट मांग रहे हैं। किसके लिए? नीलम देवी के लिए। नीलम देवी कौन है? अनंत सिंह की पत्नी है। तो यहाँ पर बात यह है कि जो काम करेगा उसको वोट देंगे। यहाँ से ऊपर का चेहरा अनंत सिंह का, जो कि फेमस है, और एक एक वोट अनंत सिंह को जाएगा, नीलम देवी को जाएगा।
चलिए ठीक है, देख रहे हैं, देख लीजिए श्रीमान, यही हैं अनंत सिंह के समर्थक है। अनंत सिंह जब ए के फोर्टी सेवन मामले में जेल में बंद गए, तमाम लोगों ने आरोप लगाया कि नीतीश कुमार और ललन सिंह के इशारे पे लिपि सिंह ने ऐसा किया, जेल चले गए, विधायकी खत्म हो गई। अगर यही लोग ऐसा नहीं करते जिस प्रकार से समर्थक आरोप लगाते हैं, तो आज चुनाव की नौबत नहीं आती। उनको अंदर भेजवा दिया गया, फिर देखिए परिस्थितियां वही होगी कि उन्हीं के लिए वोट मांगा जा रहा है, तो ये कैसा साथ है?
ये तो बीजेपी के साथ थे तब हो गया, अब नहीं होगा।
अब नहीं होगा। हाँ श्रीमान पक्का है, अब नहीं होगा,
अब नहीं होगा।
काहे के लिए अब होगा, काहे के लिए होगा?
अब नहीं होगा ना। फिर पता चला कि फिर नीतीश जी से लड़ाई हुआ, टनटुन हुआ, टनटुन हुआ, फिर आपके नेता फिर उधर चले जाएंगे।
ये बीजेपी का, ये बीजेपी, ये बाजी, ये बीजेपी वाले का काम है असली को नकली, नकली को असली करने का। सत्रह साल से सत्रह साल से
कितना आ रहा है अब की बार, कितना वोट से आगे जीत रहे हैं ललन सिंह?
नीलम देवी इस बार कम से कम पचास हजार वोट से प्लस।
ललन सिंह की पत्नी को वोट कितना आ रहा है?
ललन सिंह की पत्नी को वोट आएगा मुश्किल से मैक्सिमम वोट आएगा तीस से बत्तीस हजार वोट, इससे ज़्यादा वोट नहीं आएगा।
देखिए ये अनंत सिंह के समर्थक हैं जिनका दावा है कि इस बार रिकॉर्ड तोड़ मतों से कहीं ना कहीं नीलम देवी जीतेगी। और राजनीति है, परिस्थितियां है, देख लीजिए जब अनंत सिंह ए के फोर्टी सेवन मामले में जेल गए थे तब यही समर्थक, यही अनंत सिंह के नेता अनंत सिंह कहते थे कि सारा कुछ नीतीश कुमार के इशारे पे हुआ, ललन सिंह के इशारे पे हुआ। लेकिन हालात ये है कि कल तक नीतीश कुमार के गहरे दोस्त थे अनंत सिंह, फिर दोनों में जानी दुश्मनी हुई। आज स्थितियां ये है कि फिर जानी दुश्मन एक हो गए, कौन किसे परास्त करेगा ये तो आने वाला समय बताएगा। और तीन नवंबर को जब वोटिंग होगा और छह नवंबर को जब नतीजे आएंगे, जनता एक बार फिर से किसको ताज देती है, तमाम चीजें आने वाले समय में साफ हो जाएगा। रोहित यादव, Natraj News, पटना।